अगर आप इन तीनों में से कोई एक प्रेडिंग अकाउंट हमारे पार्टनर रेफरल आईडी के अंडर अगर आप ओपन करते हैं तो आपको हमारी जो इंट्राडे प्रीमियम मिंबर्शिप है वो आपको अपसुलूटली फ्री में मिल सकते हैं उसके लिए आपको करना क्या है जस्त यहां apply here के उपर क्लिक करना है तो जैसे यह विब पेज ओपन होगा तो आपके या पर डीटेल्स आपको इंटर करने हैं तो ओनलाइन प्रोसेस शुरू हो जाएगी एक दिन में अकाउंट ओपन हो सकता है अगर आपके डॉक्युमेंट्स रेडी है तो अकाउंट ओपन होने के बाद आपका जो क्लाइंट आइडिया है वह आपको हमें इस नंबर पे कॉल करके कन्फर्म करना है ताकि हम आपको इंटरे प्रीमियम मेंबर्शिप में आड़ कर सके तो यह चोटा इंट्रो था ट्रेडिंग के बारे में गूड मॉर्निंग फ्रेंड्स वेल की निफटी लगाता और लाइफटाइम हाईज क्रियार करती है एक एक र्जिस्टेंश को पार कर रहा हैने फिख प announcing extension level को use करके आने वाले levels को project किया तो इसे एक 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 levels को यह पार करते जा रहा है । extreme bullish condition में इस वाक nifty index पहुच चुका है आने वाले levels क्या हो सकते है उसको देखेंगे intradale levels क्या हो सकते उसको भी identified करेंगे लेकिन सबसे पहले कल की आनालीसिस का फिकली रिव्यू करते हैं यह एक पिक्चर है कल का यानि 12 जनेवरी आफ्टर मार्केट आर से पिक्चर लिया हुआ है पाइ मिनिट का यह चार्ट है कल का वीडियो अगर आपको देखना है तो उपर या हाई बटन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी तो कल के प्लान के अफटिंग हमारा ब्रेकाउट लेवल बन रहा था 14,501 और ब्रेकडाउन लेवल बन रहा था 14,451 तो जैसे के आप जेक पारे निफ्टी इंडेक्स ओपन हुआ और ओपन होते ही यह एक्जैक फॉर्स टार्गेट जो हमारा था 14,432 इसी के आस पास इसन को कई बार इसने पेनेट्रेट गया कोजिश की ब्रेकाउट देने की लेकिन दो बार अटेंब में यह फेल हुआ जैसे इसने पीर ब्रेकाउट दिया फर्स टार्गेट 14,513 यह भी अच्छे हुआ हुआ सेकें टार्गेट 14,527 यह भी यहां पर अच्छे हुआ तो यहां पर कल के प्लान के अगर ट्रेड करते तो आरण 14 पॉइंट का ट्रेड करने का मौका था 10 लॉट के अगर ट्रेड करते तो आरण 10,500 का यह पर प्रॉफिट बन सकता था यह था कल के आनलीसिस का एक क्विकली रिवीव ग्लोबल मार्केट भी देख लेते हैं कल अमेरीकी बा मार्केट्स लाज 2-3 महने से देखे तो एक साइडवेस मोमेंटम में चल रहा है एश्याई बाजार देखे तो एश्याई निशान में ट्रेड कर रहा है 26 पॉइंट की बड़त देखने को मिल रही है जापनीस इंडेक्स भी 161 पॉइंट की बड़त देख रहा है और 8 जनुरी का कैंडल एक बोरिंग कैंडल बनाया था और इसके बाद इसके हाई और लो के बीच में अभी तीन दिन हो चुते है यह ट्रेड कर रहा है नहीं नए हाईज लगे है नहीं नया लो क्रियेट हुआ है तो यहाँ पर डाव फीचर में साइडवेस पैटर्न चल रहा का कैंडल हम मंतली चार्ट देख रहा है इस समय यानि एक मेने का ये कैंडल है ओपन हाई लो और क्लोस तो इसके बाद मार्च के बाद जो रिकवरी आई है वो अब तक रुकने का नाम नहीं ले रही है और यह रिकवरी एक बुलीश एक बुल रन में यहाँ पर कनवर्ट ह हो चुकी है तो यहाँ पर जो लास्ट स्विंग हाई लो मिल रहा था एक 20 एमे को क्रॉस करने के बाद एक सडन फॉल आया था लेकिन 20 एमे का सपोर्ट लेकि यह बांस बैक हुआ तो उसके बाद इसने 50% का लेवल अचीवर किया उसके बाद 76.4% का लेवल एक लेवल इसन पर मंतली चार्ट अगर देखें तो यहाँ पर स्ट्रॉंग बुलीश रन चला है आरे साय को कंपेर गरें तो मंतली चार्ट में भी अभी यह 70 के लेवल के पास आ चुका है लेकिन हमने वीकली और डेली चार्ट में देखा यह 70 के अबाव भी चला गया और एक्स्ट्रीम और बॉर्बाट हो गया हाला कि मोस्ट अब दे टाइम ऐसा होता है कि 70 के लेवल के आसपास आने के बाद हमें यहाँ पर एक फॉल दिखाई देता है यह इस तरह से यह देखे 70 के पास आ गया तो उपर प्राइज एक्षन में एक पॉल आ गया इसके बाद यहां पर 70 के पा हो सकता है यह 15,000 को टच करें और फिर एक बार फॉल देखने को मिले या फिर अगर वीकली और डेली चार्ट में देखें तो यहां पर अभी 14,600 का फिर नसी एक्सेंशन लेवल आ रहा था हो सकता है यहां से भी एक करेक्शन देखने को मिले प्रॉफिट बुकिंग देखने क हो सकता है यह नहीं कि 70 के पास आ गया तो प्राइस एक्शन को फिर से टूर्ट साउथ की तरफ आना ही है ऐसा बिल्कुल नहीं है तो यहां पर जब तक प्राइस एक्शन प्रॉपर ट्रेंड रिवर्सल के सिगनल नहीं मिलते तब तक यहां से हमें शॉर्ट पोजिशन बन 10605 नेक्स्ट 150 परसेंट का लेवल है जहां पर अल्मोस्ट कल निफ्टी इंडेक्स ने अचीव कर लिया था अल्मोस्ट 11,590 का इसने हाई लगाया कल तो हो सकता है 14,600 के पास एक रेजिस्टेंस देखने को मिले अगर उसकी ऊपर अगर आरली चार्ट में सस्तेन करता है त तो निफ्टी इंडेक्स 14,720 के आसपास अमें पोस्टा हुआ दिखाई दे सकता है तो यह फिलाल डेली चार्ट का सिनरियो और मंत्ली चार्ट का सिनरियो है चलते 60 मिनिट की चार्ट में आज के लिए इंट्रा डेली लेवल्स क्या हो सकते अगर अगर निफ्टी इंडेक इंडेक्स देखे तो लास्ट आरली चार्ट में दो कैंडल इसने बनाया अल्मोस्ट दो जी जैसा पैटन है तो उपर इंडेक्स 14,600 के आसपास हो सकता एक सेलिंग प्रेशर देखनी को मिली तो जब यह 14,600 को कम्क्लिटली ब्रेक करेगा तभी इंट्राडे के लिए हम यह यह वोटा सा फरस्ट आर्गेट होगा और सेकंड डर्गेट होगा 14,627 यह हमारा सेकंड डर्गेट होगा और अगर तुवर्ड साउथ की तरफ आता है तो यह जो लेवल है यानि पिवट पॉइंट का लेवल अल्मोस्ट 14,528 के पास है तो इसको अगर ब्रेक करता है होगा 14,488 यह हमारा सेकेंड अर्गेट होगा तो यह है आज के लिए निफ्टी के इंट्राडे लेवल्स अगर आपको यह वीडियो आनालीसिस अच्छा लगाओ तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूँ So thank you very much and happy